आज हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही कौमन परिशिती जिसकी वज़े से साधरन्त दस पे से आठ और या नौ पेशिंस हमारे पास में आके कंप्लेन करते हैं कभी न कभी अपने जीवन काल में अब वो है वाइट डिस्चाज या सफेद पानी जाना या लिकोरिया या जिससे हम कहते हैं हमारी बाशा में बजाएनाइटिस आज हम डिसकस करेंगे वो टॉप पाँच चीजें जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चीए जब आप वाइट डिस्चाज या सफेद पानी के बारे में सोचते हैं तो आइक्चुली ये पाँच चीजे क्या है नमबर वन क्या ये नॉर्मल हो सकता है नमबर टू डॉक्टर के पास में हमें कब जाना चाहिए या कब हमें जाकर चेक कराना चाहिए कि ये प्रॉब्लम है नमबर तीन इसका इलाज क्या होता है और क्या किया जाएगा नमबर चार हमारे hygiene related हमें किन बातों का ध्यान रखना है चाहे हमारे कपड़ों का हो, चाहे हमारे routine cleaning का हो जिससे कि हम ये problem से बार बार शिकार ना हो और last but not the least, बिना दवाई के, बिना कोई major intervention के क्या हम हमारे घरगुती तरीके से या हमारे lifestyle में कुछ changes ला सकते हैं ये चीज शरीर का एक नॉर्मल प्रक्रिया है, जैसे कि दो मेंसिस के बीच में ovulation के समय जब अंडा फूटता है उस समय के टाइम पे महावारी है मेंसिस के जस्ट पहले या जस्ट बाद में इस समय पे थोड़ा सा wide discharge आ सकता है, कभी-कभी ये आप उतेजित अवस्था में हैं तो भी आपको wide discharge हो सकता है ये सब normal है, ये प्रकृति का तरीका है कि उस जगे पे healthy lining या वहाँ पर आपको lubrication create करके रखे, तो ये actually abnormal नहीं है, तो ये पहली बात, दूसरी चीज तो हमें दूसरी के पास कब जाना चाहिए, कब हम ये मानें कि ये discharge abnormal है, तो अगर discharge abnormal है इसके बारे में सोचना है, तो number one, यदि ये discharge बहुत ज्यादा मातरा में है, इतना ज्यादा कि आपको panty liner लेना पढ़ रहा है, या pad लेना पढ़ रहा है, आपकी panty पूरी घिली हो रही है, डिस्टर्ब हो रहे हैं, number two, यदि ये discharge का जो color है, वो अलग है, watery, whitish की जगे पे, यदि इसका color greenish, yellowish, या blood tinge, यानि कि लाल या गुला भी ऐसा color है, या फिर brownish, blackish है, तो immediately आप doctor को inform करेंगे, number three, उसकी जो consistency है, यदि वो बहुत ही गाड़ा, दही जैसा, या पनीर जैसा, या सफेद clots जा रहे हैं, तो आप immediately doctor को बताएंगे, या वो frothy है, या उसमें जहाग जैसा कुछ पदार्थ निकल रहा है, तो ulcer हो गए है, या छुड़-छुड़ी फंसियां या दाने-दाने-दाने हो रहे हैं, तो आप immediately doctor को दिखाएंगे, और आखरी, जब बहुत pain हो रहा है, चाहे आपके पेट में, lower abdomen में, या कमर में, lower backache, इसके साथ में आपको तकलीफ हो रही है, तो आप doctor को जरूर कब जाना है, तीसरी चीज की इलाज किया होगा और कैसे होगा, क्या किया जाता है इसके इलाज में, देखिए, सबसे पहले जब आप doctor के पास जाएंगे, तो doctor ये पता लगाएंगे, कि वाकिए ये abnormal है और इलाज की जरूरत है, या ये normal discharge है, और यदि ये abnormal है, तो क्या ये प्राइट पार्ट पर आपने वाक्सिंग किया है, या शेविंग किया है, जिसका reaction क्रिये हो रहा है, तो वो चीज सबसे पहले उसको रूल आट किया जाता है, और धहन देखा जाता है कि ये infection तो नहीं है, infection कई प्रकार के होते हैं, जो commonest infection जो हम सोचते हैं, वो है bacterial vaginosis, य जो आपको कुछ गोली दी जाएंगी, जो आप औरली खाएंगे, आपको कुछ वजायना में रठने के लिए हो सकता है, पैसरी दी जाए, जो आप यो नी माग में अंदर, आप वो दवाई अंदर से ढखे लेंगे और रखेंगे अंदर, जिससे कि आपको infection ना हो, या हो सक करता है कि आपके partner को भी दवाई दी जाए आपके साथ में, तो आपके doctor से पूछिए कि क्या हमारे partner को भी दवाई देने की जरुवत है क्या, because infection एक partner से दूसरे partner में transfer होने की भी संभावना होती है, ये हो गया आपका तीसरा important trip कि क्या इलाज कैसे होगा और क्या होगा, कि हमारा जो pelvis है, वो आगे की तरफ पे शापकी थैली, योनी मार्ग में, बच्चा दानी और फिर योनी मार्ग और पीछे की तरफ संदास का रस्ता, ये एक, दो, तीन जो अलग-अलग important output है, outlet है जो हमारे private part पे, उस पे एक चीज हमें जो problem है, उसका बहुत ध्यान रखना कि जो motions जब होते हैं, उस जगे पे जो गंदगी होती है, वो infection है, अगर clean करते हैं, तो आगे की तरफ लेके आते हैं, तो योनी मार्ग में जाता है, वजाइना में, तो vaginitis का risk बढ़ता है, और अगर उपर जाता है, bladder में, तो urethra के जरिये, तो वहाँ urine tract infection, जैसे हम UTI कहत करते हैं, लेकिन हम पानी से यूज करते हैं, पानी को जब हम आगे की तरफ लेके आके, you know, infection को transmit करेंगे, तो risk होता है, मैं ये नहीं कहता कि ये गलत है, wash करना सही है, लेकिन दो चीजों का ध्यान रखें, कि वो पानी यहां से उपर की तरफ ना लाए, दूसरा, second important thing is, कि अगर आप घिला छोड़ते हैं, मौश्चर छोड़ते हैं, या आपकी अंडर्गामें घिली रह जाती है, तो आपके infection के chances ज्यादा बढ़ जाते हैं, अब ये पानी से एक चीज और धान में आया, कभी-कभी, कई patients आते हैं, रोक्सा हम तो बहुत साफ रहते हैं, हम तो आते हैं, या spray डालते हैं, या shower डालते हैं, तो वहां का जो normal healthy microorganism है, जिस हम कहते हैं, for example, lactobacill है, वो सब wipe off हो जाता है, या wash out हो जाता है, और उस वज़े से आपके infection के chances उल्टा बढ़ जाते हैं, तो आपको dushing नहीं करना है, आपको सिर्फ clean करना है, और wipe करना है, और dry आते हैं, अब आते हैं, एक आकरी बात, जो हम hygiene से related है, वो है आपके undergarments, जो आपके undergarments है, याद रखें, कि undergarments में अगर infection रह जाता है, तो वो आपको infection carry करता है, तो यदि आपके undergarments में आप देख रहे हैं, कि बहुत पीला पन आ रहा है, या उसके अंदर आपका जो color है create करते हैं, so even अगर आपने अपने undergarments को properly सुखाए बिना यूज किया, गिले या moist अवस्था में यूज किया, तो आपके infection के chances बढ़ जाते हैं, उसको सुखाने के लिए तो दूप में रखें, या तो अगर आपको दूप की सुविधा नहीं आपके हैं, तो आयन करके उसक जो cycling shorts या gym के जो कपड़े पहनते हैं और इसमें बहुत पसीना आता है, तो moisture लेकिए infection जादा करता है, तो इसे दिन भर ना use करें, खाली कुछ समय के लिए जो use करते हैं, वहीं पर use करें, और फिर इसको change कर ले जाए, ये हो गया आपका hygiene का चौथा important tip जो मैंने दिया, आक आपका diet, बहुत जादा मीठा या high carbohydrate या शुगर वाली चीजे जादा मतलें, उसको कम करें, याद रखें कि केवल खाने पीने में नहीं, लिकिन यदि आपको diabetes है या आपके partner को diabetes है, तो infection-wide discharge के chances जादा हो जाते हैं, इसके अलावा दूसरी चीज जो आपको थान रखने हैं खाने पीलें के अलावा खाने के अंदर रख दी एक चीज और सोचें, तो दही या योगर्ट या ये जो सारी चीजे हैं, उससे आपके शरीर में probiotic की मात्रा बढ़ती है, तो आपको उसकी विज़े से infection की chances कम हो जाते हैं, इसके आपकी immunity उसके अंदर आपकी stress और sleep ये दो रहती है, यदि आप stress नहीं ले रहे हैं, नींद आपके अच्छे से पूरी हो रही है, तो भी आपकी immunity बैटर होती है, और वो भी infection कम करने में मदद करता है, और lastly, याद रखे, ये infection शारीरिक संबन से भी फैल सकता है, तो यदि आपके partner या आपके multiple partners होंगे, तो infection के chances बहुत कम हो जाते हैं, तो ये एक बहुत important message है, जो आप याद रखे, कभी-कभी infection जब active रहता है, तो यहां तक कहा जाता है कि partner से condom यूज करके ही संबन रखे, नहीं तो infection transfer होने के risk बढ़ जाते हैं, तो आखिर में यही कहूँगा, कि please, white discharge normal भी हो सकता है, abnormal भी, लेकिन सह ही समय पर इलाज करें, या अपने lifestyle का ध्यान रखे, आप हाईजीन का ध्यान रखे, तो आपको यह तकलीफ बहुत कम देगी, और याद रखे, जब आपके doctor के पास जाएं, तो क्रिपया pap smear कराना ना भूंडे, क्योंकि white discharge के लिए जब चेक अप के लिए जाते हैं, तो इ आगे जाके cancer होने का खत्रा किसी को ना हो, thank you very much, all the very best.